हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से टेस्ट नंबर सेवन करेंगे। Full length mock test GS का UPPSC RO 2016 re exam prelims के लिए। हमारे किसी भी पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए इस नंबर पर कॉल किया जा सकता है और हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्सटेंड हो गए हैं, अब हम ट्विटर पर भी हैं। अगर आप ट्विटर यूज़र हैं तो इसको फॉलो करिए, अगर नहीं है तो अगर कोशिश करें अकाउंट बना लें। यहाँ पर काफ़ी सारी इंटरेक्टिव चीज़ें हम लोग डेली करते रहते हैं। फिलहाल हमारे ग्रुप्स यूपीपीसीएस के exams के लिए, प्री और मेंस के लिए, बीपीएससी के लिए दो ऑप्शनल चल रहे हैं, ऑप्शनल आंसर राइटिंग सोशोलॉजी के और यूपीएससी प्री का ग्रुप चल रहा है, आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले जीएस के क्वेश्चन देखेंगे, फिर देखेंगे रीजनिंग क्वेश्चन। पहला जीएस का क्वेश्चन है, अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण की नीति के संबंध में सही कथन चुनिए आप। पहला है कि उसने तीन प्रकार के बाजार स्थापित किए थे। तो पहला कथन यहाँ पर सही है, उसने तीन तरह के बाजार स्टैब्लिश किए, एक अनाज का बाजार, एक घोड़ों का बाजार और एक कीमती वस्त्रों का बाजार। ठीक है, उसके बाद आपका every market was under control of high official named Shahna. तो शाहना ए मंडी नाम से उसने अधिकारी की नियुक्ति की थी जो बाजार पर नियंत्रण करते थे। करेक्ट है। The village of the inter state were under iqta system. तो इसमें कहा गया है कि पूरे साम्राज्य जो था उसको इक्ता सिस्टम के अंतर्गत विभाजित किया गया। तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि दोआब रीजन को उसने इक्ता प्रथा के अंतर्गत नहीं रखा था, उसने डायरेक्ट मालगुजारी सीधे वसूल की थी। दोआब रीजन मेरठ से लेकर के इलाहाबाद के कड़ा तक का रीजन उसने मालगुजारी सिस्टम पर रखा था, उस पर इक्तादारी व्यवस्था नहीं लागू होने दी थी। तो हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा वन एंड टू ओनली। निम्न में से सही कथन चुनना है। अलाउद्दीन के समय एक टका पंद्रह जीतल के बराबर होता था। ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि एक टका जो था वो होता था अड़तालीस जीतल के बराबर। अलाउद्दीन के समय में एक मन का जो तौल होता था वो आज के पंद्रह किलोग्राम के बराबर होता था। यहाँ पर लिखा है अड़तालीस, तो ये हो जाएगा रॉन्ग। तो ये वाला भी रॉन्ग हो गया। अगला है कि अलाउद्दीन के समय एक टका चांदी का एक रुपया होता था। ये करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि टका जो है ये इल्तुतमिश के समय ही आ चुका था। ठीक है, तो इसने मेंटेन रखा है इसको। हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा ओनली थ्री सी। निम्न में से किस सुल्तान के समय में दीवान अमीर कोही नामक विभाग का सृजन हुआ था? कई सारे विभाग हैं, दीवान अमीर कोही, दीवान इंशा, दीवान रसालत, इन सबके पर्पस आपको पता होने चाहिए कि वो किससे संबंधित थे और किस शासक ने उसको शुरू किया। दीवान अमीर को ही शुरू किया था एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट के रूप में तुगलक वंश के शासक मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक ने तक्कावी लोन देना शुरू किया था फार्मर्स को और एग्रीकल्चरल विभाग स्थापित किया था एक कृषि विभाग दीवान अमीर को ही। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर है इसमें। फिरोज शाह तुगलक के शासन के संबंध में सही कथन का चुनाव करना है। पहला है कि फिरोज शाह ने जजिया को एक अलग कर बना दिया था। ठीक है, पहले जो कर मालगुजारी पर लग, लगता था उसको लिटरली एक रिलीजियस टैक्स बना दिया था जो कि नॉन मुस्लिम्स को देना पड़ रहा था, तो ये करेक्ट है। उसके बाद है कि फिरोज अपने सैनिकों को नगद वेतन देता था। नहीं, फिरोज नगद वेतन नहीं देता था। तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ओनली वन।
जलोढ़ मृदा के संबंध में कौन सा कथन सही है? ह्यूमस, लाइम और कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं इसमें, करेक्ट है। बालू की मात्रा देश में पश्चिम से पूर्व की ओर घटती जाती है, ठीक है, सही है ये। जैसे राजस्थान में सबसे ज्यादा बालू होती है और जैसे जैसे पूर्व की तरफ जाएंगे आप उत्तर प्रदेश में और बिहार में तो घटती जाएगी, करेक्ट है। हाईली फर्टाइल होती है एलुवियल सॉइल, बिल्कुल सही बात है। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा D, all of the above. इन कारकों में से कौन सा दक्षिण पश्चिम मानसून के गठन को प्रभावित करता है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून के फॉर्मेशन को टिबेटन प्लेट्यू प्रभावित करती है। Change in the position of the inter tropical convergence zone, ये भी है, ठीक है। उसके बाद भूमि और जल के तापन और शीतलन में विभेद, ये भी कारण है। तो ये सब कारण बताए जाते हैं आपके formation of south west monsoon को जो इन्फ्लुएंस करते हैं फैक्टर्स। तो आंसर हो जाएगा D, all of the above. Jain तीर्थंकरों के संबंध में कौन सा सही है? ऋग्वेद में जो दो जैन तीर्थंकर मेंशन किए गए हैं वो एक ऋषभदेव है और एक अरिष्टनेमी है। तो ये करेक्ट है पहला वाला, बाकी ये वाला इनकरेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है इसमें। निम्नलिखित चालुक्य शासकों में से किसने पल्लव राजधानी को लूट कर और अपने पिता की हार का बदला लिया था? तो ऐसा किया था विक्रमादित्य प्रथम ने, ऑप्शन नंबर डी। कहीं कहीं पर इस शासक को विक्रमादित्य द्वितीय भी लिखा हुआ है, तो इसको ऑप्शन के हिसाब से आप करिएगा। अगला क्वेश्चन है, संसद ने प्रशासनिक न्यायाधिकरण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया? एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स एक्ट आया था उन्नीस सौ पिचासी में, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में बताया गया है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है? तो बताया गया आर्टिकल नंबर पिछहत्तर में, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से किस फसल में सूखा सहन करने की अधिकतम शक्ति होती है? तो जहां पर उगाई जाती है, जैसे मिलेट्स जो है राजस्थान में होते हैं ज्यादातर, तो मोटा अनाज ज्यादातर जो है सह लेता है एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस। सूखा सहने की शक्ति सबसे ज्यादा होती है बाजरा में, option number D. Late blight यानी झुलसा रोग किसमें होता है? तो झुलसा रोग होता है आपका पोटैटो में, अल्ब्यूगो नामक जो है फंगस के कारण होता है, option number B. Uttar Pradesh में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू हुआ था? यह अधिनियम 2013 में सरकार की तरफ से आ गया था। अप्रैल 2016 तक सभी राज्यों ने इसको अपने यहाँ पर इंप्लीमेंट किया। उत्तर प्रदेश भी उन्हीं में से एक है। उत्तर प्रदेश ने इसको इंप्लीमेंट किया 2016 में। 1 जनवरी को कुछ राज्यों को किया और मार्च तक, मार्च एंड तक सभी को कर लिया। ऑप्शन नंबर मतलब एक मार्च, एक जनवरी 2016 से कुछ जिलों को किया और फिर सभी जिलों को कर लिया उत्तर प्रदेश ने, option number D. Corporate farming आपको कहां पर देखने को मिलेगी? कॉर्पोरेट फार्मिंग होती है अमेरिका में, ऑप्शन नंबर सी।
इनमें से किस स्थान पर सर्वाधिक मात्रा में गुप्तकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं? गुप्तकालीन सिक्के मिले हैं आपके बयाना से, बयाना है भरतपुर के पास जगह एक, ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पर रूलर है, इंस्क्रिप्शन है एक बार फिर से, तो इनको मैच करना है। समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है प्रयाग प्रशस्ति से, चंद्रगुप्त द्वितीय, मेहरौली पिलर इंस्क्रिप्शन, मेहरौली लेख, और स्कंदगुप्त भीतरी स्तंभ लेख, ठीक है। उसके बाद है बुद्धगुप्त, तो बुद्धगुप्त के बारे में पहाड़गढ़, पहाड़पुर ताम्रपत्र से जानकारी मिलती है। आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि बिलसड़ और मंदसौर इंस्क्रिप्शन किससे संबंधित हैं। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा A, one two three four A B C D आमने सामने सही मिलाए हुए हैं। अलेक्जेंडर यानी सिकंदर के समकालीन कौन था? ये आया हुआ क्वेश्चन है। सिकंदर के समकालीन था आखिरी नंद वंश का शासक Ghananand, option number B. Ghananand या फिर धनानंद इसको कहीं कहीं पर लिखा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। दिलवाड़ा का जैन मंदिर किसने बनवाया था? ठीक है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर बनवाया था पूर्वी चालुक्य शासकों ने, जिसको सोलंकी वंश के शासक भी कहते हैं। और स्पेसिफिकली पूछ ले तो भीम द्वितीय ने बनवाया था, ऑप्शन नंबर सी। सोलंकी या फिर चालुक्य वंश के शासकों ने दिलवाड़ा का ये जैन मंदिर बनवाया। अब दिलवाड़ा का जैन मंदिर जो है ये किसको डेडिकेटेड है? ऋषभ देव को। निम्न में से सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथ कौन सा है? तो सर्वाधिक प्राचीन है आपका Shatapatha Brahmana, option number B. Ziauddin Barani Uttar Pradesh के किस जिले का निवासी था? तो जियाउद्दीन बरनी रहता था बुलंदशहर में, ऑप्शन नंबर सी। राजकीय संग्रहालय मथुरा की स्थापना कब हुई थी? राजकीय संग्रहालय मथुरा की स्थापना हुई थी 1874 में, option number D. Subhash Chandra Bose ने कौन सी पार्टी बनाई थी? सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी forward bloc, option number D. इनमें से कौन सा नृत्य बुंदेलखंड या फिर बांदा रीजन के अहीरों के द्वारा किया जाता है? तो अहीर जातियों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है आपका Pai Danda, option number A. Specifically पूछ लें कहाँ पर होता है तो बांदा डिस्ट्रिक्ट में होता है, उत्तर प्रदेश में। भीखा झील जो है ये कहाँ पर मिलेगी? भीखा झील मिलती है आपकी इटावा में, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस देश में अमेरिका और तालिबान के बीच समझौता बैठक हुई थी? ये समझौता बैठक हुई थी कतर में, ठीक है। कतर की कैपिटल क्या है? दोहा। राष्ट्रीय कंपनी विधि न्यायाधिकरण की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1 जून 2016 को और कंपनीज एक्ट 2013 के तहत ये स्थापित किया गया था, option number D. Araku festival कहाँ पर होता है? अराकू फेस्टिवल होता है आंध्र में, आंध्र प्रदेश में, option number B. World wild life day कब मनाते हैं? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है 3 मार्च को, ऑप्शन नंबर ए।
भारतीय प्रतिभूति और विनियमन बोर्ड कब गठित हुआ था? ठीक है, सेबी की स्थापना कब हुई थी ये बताना है। सेबी का, सेबी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस भारतीय राज्य में नमस्ते ओरछा नाम से त्यौहार मनाया गया था? ओरछा जहाँ पड़ता है वहीं मनाया जाएगा, मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। ओरछा में राजा राम मंदिर है जो है काफ़ी फेमस है ओरछा में, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में संप्रति नामक अभ्यास हुआ था, सैन्य अभ्यास, भारत और बांग्लादेश के बीच होता है, ये करेक्ट है। उसके बाद है कि ये जो है टेंथ एडिशन था संप्रति का, नहीं संप्रति का ये नाइन्थ एडिशन था जो 2019 में हुआ। हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस हड़प्पा स्थल पर भारत सरकार ने संग्रहालय बनाने की योजना बनाई है? ये बनाया जाएगा राखी गढ़ी में, ठीक है। राखी गढ़ी कहाँ पर है? हरियाणा, हरियाणा स्टेट में। लोथल में भी एक बनाया जाएगा, ये आपका ये पोर्ट म्यूजियम होगा, ठीक है। मतलब फिफ्टींथ ऑटो एक्सपो 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ था? फिफ्टींथ ऑटो एक्सपो हुआ था आपका ग्रेटर नोएडा में, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में चर्चा में रहा ये शब्द शिलोंग डिक्लेरेशन किससे संबंधित है? शिलोंग डिक्लेरेशन संबंधित है ई गवर्नेंस से, ऑप्शन नंबर सी। एक हजार स्प्रिंग पहल, ये इनिशिएटिव जो है किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया था? जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने इसको लॉन्च किया था। ट्राइबल एरियाज में पानी की आपूर्ति करने से संबंधित है ये, option number A. Third generation biofuels में हम सबसे ज़्यादा किसका इस्तेमाल करते हैं? तो तीसरी पीढ़ी के बायोफ्यूल में एल्गी का इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी। किसी बिजली चालित हीटर या कुकर के गर्म हो जाने वाले भाग को क्या कहा जाता है? जो गर्म हो जाता है, लाल हो जाता है और फिर हीट देता है हमको, वो कहलाता है आपका element, option number B element. लाल पांडा के बारे में सही कथन चुनना है। क्या ये असम का राजकीय पशु है? नहीं। क्या ये सिर्फ इंडिया में पाया जाता है? नहीं, क्योंकि ये नेपाल भूटान में भी देखने को मिलता है। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर बनेगा डी, इनमें से कोई नहीं। रेड पांडा जो है ये राजकीय पशु है, सिक्किम का राजकीय पशु है, भारत में पाया जाता है, नेपाल, भूटान, म्यांमार और दक्षिणी चीन के जंगलों में भी। मॉर्केल सेल कार्सिनोमा वायरस जो है मनुष्य के किस अंग को प्रभावित करता है? मर्केल सेल कार्सिनोमा प्रभावित करता है स्किन को, त्वचा को, ऑप्शन नंबर सी। विश्वविद्यालयों की रैंकिंग जो है ये किस संस्था के द्वारा जारी की जाती है? तो ये होती है आपकी क्वाक्रुली साइमंड्स, यानी कि जिसको क्यू एस बोलते हैं शॉर्ट्स में, शॉर्ट फॉर्म में अब्रीवेट करके। क्यू एस की यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग आती है टॉप 500 की, और उसमें हम भी हर साल देखते हैं कि भारत के कितने इंस्टीट्यूट शामिल हुए हैं। आप कमेंट करके बताइए कि लेटेस्ट क्यू एस की रैंकिंग में भारत के कौन-कौन से इंस्टीट्यूट शामिल हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने अभी कहा है हाल में कि जब किसी व्यक्ति को polygraph polygraph test, brain mapping और नार्को एनालिसिस टेस्ट से गुजरना पड़ता है तो ऐसा करने से इनमें से कौन से अनुच्छेद का उल्लंघन हो जाता है? तो सुप्रीम कोर्ट के अनुसार आर्टिकल नंबर 21 और आर्टिकल नंबर 20 क्लॉज 3 का उल्लंघन हो जाता है, क्योंकि जीवन का अधिकार जो है right to personal liberty and freedom, right to life and personal liberty जो है, तो एक तरीके से उसकी पर्सनल लिबर्टी छीनी जा रही होती है जब पॉलीग्राफ टेस्ट होता है। तो इस वजह से विधि द्वारा प्रक्रिया जो है उसको फॉलो करते हुए ही जो है कोई भी संस्था कर सकती है जिसने उसको हिरासत में लिया हो, चाहे सीबीआई हो चाहे police. Option number C. Article number 20 clause 3 में क्या दिया हुआ है? उसमें दिया हुआ है कि अक्यूज्ड पर्सन को खुद का विटनेस बनने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। गेर या फाग यात्रा के नाम से जो होता है, इसके बारे में दो कथन बताना है। पहला कथन है कि इसका हाल ही में मध्य प्रदेश में आयोजन हुआ था, करेक्ट है, और इसको यूनेस्को के इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज की लिस्ट में शामिल किया हुआ है फाग यात्रा को। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, बोथ। यहाँ पे एक करेक्शन करेंगे, अभी इसको नहीं शामिल किया गया यूनेस्को की कल्चरल हेरिटेज की लिस्ट में। मध्य प्रदेश ने इसको नॉमिनेट किया है शामिल किए जाने के लिए, नाम भेजा है लेकिन अभी ऑफिशियली नहीं किया गया है। तो अभी हम इसका आंसर जो है केवल एक ही मानेंगे, क्योंकि मध्य प्रदेश की तरफ से नॉमिनेट किया गया है इसको कि शामिल किया जाए, अभी ऑफिशियली नॉमिनेट नहीं हुआ है ये गेर या फाग यात्रा। तो गेर जो है ये प्रोसेशन होता है होली के दौरान मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर केवल सही होगा। हिंद महासागर आयोग, इंडियन ओशन कमीशन के बारे में बात करना है। भारत इस आयोग का सदस्य है क्या? नहीं, भारत इसका सदस्य नहीं है। इसके सदस्य जो हैं ये पांच जो है द्वीपीय देश हैं इंडियन ओशियन को जो करते हैं, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट से आते हैं। इसका आंसर हो जाएगा only one. Indian Ocean Commission के पांच देश कौन से हैं? इंडियन ओशन कमीशन के पांच देश हैं आपके मडागास्कर, मॉरिशस, रियूनियन और सीशेल्स और कोमोरोस। हाल ही में सृजित परिसीमन आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? चार राज्यों के लिए परिसीमन आयोग गठित किया गया है फिर से, जिसमें एक राज्य जम्मू कश्मीर भी है नवगठित। तो इसमें जो है बनाया गया है सुप्रीम कोर्ट की पूर्व जज को अध्यक्ष Ranjana Prakash Desai, option number D. और जम्मू कश्मीर के लिए इस पूरे घटनाक्रम में चुनाव आयोग की तरफ से एक स्पेशल नॉमिनी भेजे गए हैं, इलेक्शन कमिश्नर सुशील चंद्रा भेजे गए हैं, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। केंद्रीय नमक एवं समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है बताना है। पहले इसको सेंट्रल सॉल्ट इंस्टीट्यूट के नाम से जानते थे। इस ये स्थित है आपका भावनगर में, ऑप्शन नंबर सी। किसी ताप को स्थिर बनाए रखने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? किसी ताप को स्थिर बनाए रखने के लिए थर्मोस्टेट का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। क्वांटम का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो क्वांटम सिद्धांत लाए थे Max Planck, option number C.
निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि है जो मात्रा में वृद्धि के बाद भी अप्रभावित रहती है? तो ये है आपका घनत्व, ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से ऊष्मा का सर्वोत्तक, सर्वोत्तम चालक कौन सा है? बेस्ट कंडक्टर है आपका मरकरी, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से सही कथन कौन सा है? उत्तल लेंस जो है बीच में मोटा, किनारों पर पतला होता है और उत्तल लेंस आपतित किरणों को अभिसरित करता है। ठीक है, करेक्ट है दोनों स्टेटमेंट। यहाँ पर हम एक अगर उत्तल लेंस बना लें इस तरीके से तो आप देखेंगे कि ये जो है किनारों पर पतला, बीच में मोटा है, ठीक है, और रे अगर कोई जाती है इससे तो ये कन्वर्ज हो जाती है इस तरीके से, ठीक है। तो हमारे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, बोथ, दोनों ही करेक्ट हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक निकट दृष्टि दोष है, यानी कि आपका शॉर्ट साइटेडनेस किसे कहते हैं? ये है myopia, option number A. Myopia में अगर हम देखें तो होता क्या है, तो इमेज जो है ये रेटिना में बनने के बजाय बनती है उससे पहले ही, ठीक है। तो एक लेंस लगा दिया जाता है, माइनस लेंस, यानी कि आपका ये डाइवर्जिंग लेंस लगा दिया जाता है, तो फिर जो है करेक्ट होकर के यहाँ पर बन जाती है इमेज फाइनली, जिससे ठीक ठाक दिखने लगता है। तो ये करेक्शन होता है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि मायोपिया को क्योर कैसे करते हैं, तो यहाँ पर यूज़ करते हैं ये वाला लेंस, और ये वाला लेंस कहलाता क्या है, एक कॉन्केव लेंस, कॉन्केव लेंस। अम्लों और क्षारों की पहचान करने के लिए निम्न में से कौन से पदार्थों का इस्तेमाल करते हैं? लिटमस पेपर का करते हैं, रोसला लाइकन से जो बनता है, फिनोप्थिलीन का करते हैं, या फिर चाइना रोज का कर सकते हैं, और मिथाइल ऑरेंज का भी कर लेते हैं, तो सारे के सारे का कर लेते हैं हम लोग, ऑप्शन नंबर डी। इनमें से हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू किसकी होगी? जो सबसे कम धुआं देगा वही सबसे ज़्यादा अच्छा है, तो मीथेन जो है ये यूज़ होती है, ऑप्शन नंबर डी। पदार्थ का सबसे छोटा कण जिसका स्वतंत्र अस्तित्व होता है उसे क्या, क्या कहते हैं हम लोग? उसे कहते हैं हम लोग अणु, ठीक है, अणु यानी कि आपका एटम, एटम हो गया यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए। आगे हमारा क्वेश्चन है, जल का उपचार करने में फिटकरी का प्रयोग करते हैं, तो ये प्रोसेस क्या कहलाती है? ठीक है, एलम का अगर प्रयोग करते हैं तो हम किस लिए करते हैं, क्या प्रॉपर्टी है एलम की? एलम की प्रॉपर्टी कोगुलेशन या फिर क्लॉटिंग होती है, स्कंदन जिसको बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, क्लॉटिंग कर देता है यहाँ पर पार्टिकल्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस तरीके से होता है, यहाँ पर जैसे इम्प्योरिटीज दिख रही हैं आपको ये छोटी छोटी, यहाँ पर हमने कोगुलेंट डाल दिया, माना कि एलम डाल दिया, ठीक है, तो एलियम, एलम जो है इसके साथ बना लेता है क्लॉट, तो ये क्लॉट जो है नीचे दब जाते हैं, तो क्लॉट को जो है अलग कर लिया जाता है, ऊपर रह जाता है शुद्ध पानी। निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु या फिर एलॉय नहीं है? तो फिर एलॉय जो है एक मिक्सचर ही होता है। कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं क्या एलॉय कंपाउंड है, नहीं, एलॉय जो, एलॉय जो है ये मिक्सचर होता है, एनसीईआरटी में लिखा है। तो कॉपर जो है ये इंडिपेंडेंट है, ये किसी चीज़ का एलॉय नहीं है। ब्रॉन्ज, ब्रास, स्टील ये सब एलॉय हैं। एलॉय यानी एक से अधिक मेटल्स को मिला करके बनाया है।
वायरस के बारे में सही कथन चुनना है। वायरस में प्रोटीन के आवरण से घिरा एक न्यूक्लिक अम्ल होता है, ठीक है, ये करेक्ट है। Only RNA is found in virus, नहीं आरएनए और डीएनए दोनों हो सकता है अलग अलग वायरसेस में, मतलब एक ही वायरस में दो नहीं होते हैं, अलग अलग वायरसेस होते हैं। कोई आरएनए वायरस होता है जैसे कि टोबैको मोजाइक वायरस, कोई जो है डीएनए वायरस होता है। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ओनली वन। चेचक जो है ये किसके कारण होता है? तो चेचक होता है वेरियोला कारण, ऑप्शन नंबर सी। अब बताना है कि क्वेश्चन 85 में क्या होगा। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक पदार्थ स्वतंत्र रूप से कोशिका द्रव में बिखरे होते हैं, और दूसरा है कि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक पदार्थ कोशिका द्रव के सीधे संपर्क में रहते हैं, ठीक है। तो इनके prokaryotic cells the nuclei are freely dispersed in प्रोटोप्ला साइटोप्लाज्म, करेक्ट है ये। यूकैरियोटिक में क्या होता है कि न्यूक्लियस पूरा जो है फैला नहीं होता है पूरे साइटोप्लाज्म में, जो है डिस्टिंक्ट होता है। तो ये दोनों ही कथन सही है, यही दोनों जो है डिफरेंस होता है। जब आप डिफरेंस लिखोगे कि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में मेन डिफरेंस क्या होता है, तो यही लिखा जाता है ज़्यादातर। ऑप्शन नंबर सी सही है, बोथ करेक्ट। नीति आयोग कैसे स्थापित किया गया है? तो नीति आयोग केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा एक प्रस्ताव पारित करके किया गया है, रिजोल्यूशन से बना है, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन कौन से आपके प्लांट हार्मोन है? तो निम्नलिखित में से आपका जो है ग्रिब्रेलिन भी है, गिब्रेलिन जो भी बोलते हैं इसको, ऑक्सिन तो होता ही है और साइटोकाइनिन भी होता है। तो तीनों के तीनों जो है प्लांट हार्मोन है, option number D, all of the above. Number 88 animal classification का है। डैश उच्च श्रेणी होने के नाते कुछ समान चरित्रों को प्रदर्शित करने वाले परिवारों का संकलन है। तो ये क्या है? ये है ऑर्डर, ठीक है। तो फैमिली होता है, फिर क्लास होता है, फिर ऑर्डर होता है, फिर जो है जीनस मतलब स्पीशी होती है, फिर जीनस होता है, फिर स्पीशी होती है। तो ये जो है याद रखना पड़ता है आपको। ऑर्डर है इसमें ऑप्शन नंबर ए। ब्लड में आप कौन सा प्रोटीन पाएंगे? ब्लड में आपको प्रोटीन देखने को मिलेगा ग्लोबिन। ग्लोबिन प्रोटीन में मेजरली कौन सा देखने को मिलता है? Haemoglobin, option number B. संतुलित आहार की दृष्टि से एक व्यक्ति को प्रतिदिन कितने मात्रा में वसा की जरूरत होती है? तो वसा चाहिए हमको 30 ग्राम, ठीक है, मतलब 30 ग्राम तो मिनिमम चाहिए ही चाहिए, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किसने अठारह सत्तावन ईस्वी में अंग्रेजों से संघर्ष किया? ठीक है, तो अठारह सत्तावन की क्रांति के हैं ये Kunwar Singh, option number C. Ara में, पटना में इन्होंने किया था, ऑप्शन नंबर सी। प्रथम आंग्ला आंग्ल बर्मा युद्ध की जो है किस संधि द्वारा समाप्त हुआ था? मतलब फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर के बाद कौन सी संधि हुई थी? तो ये हुई थी treaty of Yandabo, option number D.
अब कौन सा जो है सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ़ सोसाइटी या फिर ऑर्गेनाइजेशन है, दूसरी तरफ़ उसके फाउंडर। थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना की थी एनी बेसेंट ने, मतलब one of the founder member थी। और रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी विवेकानंद ने, तो ये गलत हो गया, स्वामी विवेकानंद होना चाहिए यहाँ पर। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन रॉय ने और आर्य समाज की स्वामी दयानंद सरस्वती ने। बाकी सारे सही हैं, हमारा आंसर हो जाएगा बी। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? वंदे मातरम जो है अरविंद घोष, ठीक है, करेक्ट है। उसके बाद जो है भारत दुर्दशा किसकी है, ये लिखी थी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, तो यही हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया, ये सुमेलित नहीं है। मराठा और केसरी, ये बाल गंगाधर तिलक के मेजर जो पूछे जाते हैं। यंग इंडिया महात्मा गांधी और शंकर लाल बैंकर का, महात्मा गांधी मेजर हैं, इस वजह से उनका नाम लिखेंगे, सही है। बाकी बी हमारा आंसर है। वेद समाज की स्थापना कब की गई थी बताना है। वेद समाज की स्थापना की गई थी अठारह में, ऑप्शन नंबर ए। अब इसको सही सुमेलित करना है, ठीक है, मतलब कौन कौन से कांग्रेस के सेशन और कौन कौन जो है उसमें अध्यक्ष बने थे, ठीक है। तो 1907 में थे आपके रास बिहारी बोस, ठीक है। उसके बाद आपके 1925 में सरोजिनी नायडू, और आपके 1916 में जवाहरलाल नेहरू, और एक मिनट 1916 में रहेंगे अंबिका चरण मजूमदार, उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। इस तरीके से मैच करेंगे, आंसर हो जाएगा हमारा four two one three, option number D. Bharat का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? Martin Luther Luther King of India Mahatma Gandhi को भी कहते हैं, और कहते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती को, option number B. Question number 99, स्वदेशी की मांग जो है 1905 के वाराणसी अधिवेशन में हुई थी, करेक्ट है। इस सेशन की अध्यक्षता जो है गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, दादा भाई ने नहीं की थी, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ओनली वन। जब मैग्नीशियम जलाया जाता है तो क्या बनता है? मैग्नीशियम जब जलाया जाता है तो आपका ऐश बनता है। मैग्नीशियम का ऑक्साइड जो है वो राख के फॉर्म में पाउडरी वाइट में निकलता है, तो राख जैसा लगता है, ऑप्शन नंबर सी। कथक, नौटंकी, कजरी, इनमें से सभी राज्य में, इनमें से जो है किस राज्य के नृत्य कला के प्रकार हैं? नृत्य कला जो है ये उत्तर प्रदेश की है, ठीक है। कोई फोक डांस है, कोई क्लासिकल है। कथक क्लासिकल है, नौटंकी और कजरी फोक है, ऑप्शन नंबर बी। यूरेनस सूर्य की शुरुआती स्थिति से कौन सी संख्या पर ग्रह है, यानी कि सूर्य से कितना दूर है? तो सूर्य में सबसे पहले तो मरकरी है और फिर सातवें नंबर पर आता है आपका यूरेनस दूरी के मामले में, ठीक है।
आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि यूरेनस के कितने मून हैं इस समय। निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन का एक सदस्य नहीं था? तो ए वी अलेक्जेंडर थे, पैथिक लॉरेंस थे और स्टैफोर्ड क्रिप्स थे। विंस्टन चर्चिल यहाँ पर नहीं थे। ऑप्शन नंबर सी, ये नहीं थे, बाकी तीन ही लोग आए थे, उनके नाम ए बी और डी में दिए हुए हैं। प्रथम बर्मीज वॉर जो है कब से कब तक चला था? ये चला था आपका 1824 से 1826 तक। Option number D. Mohs scale का यूज किस लिए होता है? तो मोह स्केल काम आता है to measure the hardness of minerals. Option number D, to measure the hardness of the minerals. Bharat के महान्यायवादी की योग्यता के संबंध में असत्य कथन चुनना है। तो पहला है कि he must have five years of working experience as a जज ऑफ हाई कोर्ट। तो उच्च न्यायालय में न्यायाधीश के रूप में पाँच वर्ष का अनुभव, ये ठीक है। उच्च न्यायालय में वकालत का दस वर्षों का अनुभव और राष्ट्रपति के मत अनुसार वह न्यायिक मामलों का योग्य व्यक्ति हो, ये सब है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में कोई ऐसी जरूरी नहीं है कि उसको दस वर्षों का अनुभव होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी असत्य है क्वालिफिकेशन के बारे में, अटॉर्नी जनरल के क्वालिफिकेशन के बारे में। ऑप्शन नंबर बी। इनमें से किस अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था? तो बनाया गया था चार्टर एक्ट 1833 के तहत। ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किस अधिनियम के तहत केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था शुरू की गई थी? द्विसदनीय व्यवस्था मिंटो मॉर्ली रिफॉर्म्स के बाद आई थी, यानी कि आपका काउंसिल एक्ट 1919 में। ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान सभा का पहली बार विचार किसके द्वारा पेश किया गया था? एम एन रॉय के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान सभा की बैठक जब बतौर विधानमंडल होती थी तो इसकी अध्यक्षता कौन करते थे? तो अध्यक्षता करते थे G V Mavalankar, option number C. निम्न में से कौन सी प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? मतलब कौन सा प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? एच सी मुखर्जी जो थे ये प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे। ऑप्शन नंबर सी। सहकारी समितियों का गठन किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? ये किया गया था सत्तानवे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट पर आधारित। ऑप्शन नंबर बी। किस संविधान संशोधन के तहत मतदान करने की आयु को 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष किया गया? ये किया गया था इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम में। ऑप्शन नंबर डी। संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की चर्चा की गई है? पांच तरह की स्वतंत्रताएं हैं, किसकी किसकी हैं? विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, विश्वास, उपासना। पिछड़े वर्गों में क्रीमी लेयर की पहचान करने के लिए किस समिति का सृजन किया गया था? तो ये थी आपकी Ramnandan committee, option number B. उन्नीस सौ तिरानवे में इन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी थी। संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की चर्चा की गई है? ये की गई आर्टिकल नंबर इक्यावन में, ऑप्शन नंबर डी।
निम्न में से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का एक हिस्सा नहीं है? To protect the unity and integrity of India, ये जो है फंडामेंटल ड्यूटीज में आता है। Directive principle of state policy का पार्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर सी। इनमें से किस संविधान संशोधन के तहत अनुसूचित जनजातियों के लिए अलग आयोग का सृजन किया गया था? ये किया गया था एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से किस राज्य के बारे में संविधान की छठी अनुसूची में उपबंध नहीं किया गया है? तो छठी अनुसूची में जो है शामिल नहीं है आपका मणिपुर। असम, मेघालय, त्रिपुरा शामिल है और मिजोरम शामिल है। आगे हमारा क्वेश्चन है कि निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत पंचायतों को शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व प्रदान किए गए, पावर्स, अथॉरिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ये किए गए हैं 243 जी में, ऑप्शन नंबर ए। भारत में किस प्रकार के वन सर्वाधिक पाए जाते हैं? तो भारत में ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडिवस का हिस्सा सबसे ज्यादा है, करीब जो है ये बयालीस परसेंट है, ऑप्शन नंबर ए, मतलब टोटल फॉरेस्ट का बयालीस परसेंट हिस्सा है ये। निम्न में से सही कथन चुनिए। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस प्रतिवर्ष 21 मार्च को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 2013 में शुरू किया गया था। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है सी, बोथ। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार राज्यों को उनके मैंग्रोव क्षेत्र के रूप में व्यवस्थित करिए। तो सबसे ज्यादा मैंग्रोव क्षेत्र जहां पर उसको पहले रखेंगे, यानी कि आपका वेस्ट बंगाल, फिर आएगा आपका गुजरात, फिर आएगा अंडमान निकोबार। 213 होगा हमारा सही क्रम, यानी कि C 213। National bamboo mission को कब शुरू किया गया है? तो बैम्बू मिशन आया है 2018 में, option number B. Himalayan one अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? हिमालयन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये है आपका शिमला में, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन सा सबसे अधिक संरक्षित क्षेत्र होता है, यानी कि जहां पर ज्यादा से ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, जहां पर आवाजाही अलाउड नहीं होती है, जहां पर जानवर सर्वाधिक सुरक्षित रह सकते हैं, वो है national park, option number B. अब इन बायोस्फीयर रिजर्व को लगाना है नॉर्थ से साउथ में, जो सबसे नॉर्थ में उसको पहले रखना है। मान लीजिए आपको नहीं पता लोकेशन, हो ही नहीं सकता कि आपको सारे बायोस्फीयर रिजर्व की, नेशनल पार्क की, टाइगर रिजर्व की लोकेशन पता हो, थोड़ा सा अंदाजा लग सकता है। सुंदरबन कहाँ पर है? ये आपका वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल के आपके ईस्टर्न हिस्से में है, तो ये होगा सबसे पहले, ठीक। वेस्ट बंगाल के नीचे क्या पड़ता है? उड़ीसा पड़ता है, उड़ीसा में आपका सिमलीपाल, तो आ गया थर्ड पे। शेषाचलम कहाँ पर है? ये अगर आपको पता है कि आंध्र में है, तो ये हो जाएगा आपका सेकंड पर। तो 1 3 2 हमारा करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। इस तरीके से कर सकते हैं। वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 2007 में, ऑप्शन नंबर सी।
निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में अवस्थित नहीं है? तो आपका बांधवगढ़ जो है, ये आपका है मध्य प्रदेश में। सतपुड़ा नेशनल पार्क ये भी मध्य प्रदेश में, पेंच भी मध्य प्रदेश में, ठीक है। ये जो बांदीपुर है, ये कर्नाटक में है, ये मध्य प्रदेश में नहीं है तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो गया। निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम नेपाल से होता है? तो नेपाल से निकलती हैं आपकी सारी की सारी, घाघरा भी, गंडक भी और कोसी भी, ऑप्शन नंबर डी। अब इनको सुमेलित करना है, नदी है और इनका उद्गम स्थल। तो इंदूस आपका मानसरोवर लेक के पास राकसताल से, ठीक, और झेलम का शेषनाग से, और उसके बाद आपका सतलज हो गया। अच्छा इसमें कंफ्यूजन हो रहा है, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए क्या होना चाहिए इसका। इंदूस, झेलम, सतलज, ब्यास का प्लेस ऑफ ओरिजिन क्या होना चाहिए। अच्छा चलिए बता देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा four three two one. Indus जो है ये मानसरोवर से निकलेगी, सही है, झेलम शेषनाग से, सतलज राकसताल से और व्यास व्यास कुंड से, इस तरीके से निकलेगी। एक सौ बत्तीस नंबर में बताना है कि कौन सी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी नहीं है। पश्चिम की ओर आपकी वैतरणी नहीं बहती, ऑप्शन नंबर डी। अब कौन सा जो है विकल्प सही सुमेलित नहीं है, एक तरफ जलप्रपात और दूसरी तरफ जिस राज्य में ये है, हुंडरू जलप्रपात जो है झारखंड में है, जॉग कर्नाटक में है, कुंचिकल भी कर्नाटक में है, दूध सागर ये महाराष्ट्र में नहीं है, ये आपका गोवा कर्नाटक की सीमा पर स्थित है। तुम्हारा करेक्ट आंसर हो गया बी। इनमें से कौन सी लेक आपकी हिमाचल प्रदेश में है? तो आपका हिमाचल प्रदेश में आपकी सूरज ताल है, बाकी तीनों जो हैं ये आपकी उत्तराखंड में लेक है, भीमताल, रूपकुंड और सात ताल, ये सार, ये सारी हैं उत्तराखंड में। सी सूरज ताल है आपकी हिमाचल प्रदेश में। राष्ट्रीय बागबानी बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड स्थापित हुआ था उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। भारत को कुल कितने कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है? तो आपके एग्रो क्लाइमेटिक जोन से पंद्रह, ऑप्शन नंबर सी। तांबे के डिपॉजिट्स आपको कहाँ पर नहीं मिलेंगे? बाघाट में मिलेंगे, खेतरी में, सिंहभूम में। कालाहांडी ओडिशा में जो है मैंगनीज के मिलते हैं, तांबे के नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर है। कैरेबियन सी से आपकी कौन सी सीमा नहीं लगती? इसका आंसर हो जाएगा इक्वाडोर, ठीक है, इक्वाडोर हो जाएगा। बाकी वेनेजुएला, क्यूबा, कोलंबिया ये टच करते हैं कैरेबियन सी को। एगुलास धारा जो है अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी तट पर बहती है, यहाँ पर लिखा है पश्चिमी, तो ये हो जाएगा रॉन्ग। ये आपकी हॉट वाटर करंट है, ठीक है, तो ये करेक्ट है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर ओनली वन, मतलब ओनली टू हो जाएगा, सॉरी। भारत का भूद्रव्यमान का क्षेत्रफल कितने मिलियन वर्ग किलोमीटर है? तो ये है 3.28 मिलियन वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी।
इसके बाद हम लोग बात करेंगे reasoning और मैथ सेक्शन के बारे में। तो पहला क्वेश्चन होगा number one, coding and decoding का सवाल है कि अगर किसी कोड में ओरल को 3196 लिखा जाता है तो रिटन को कैसे लिखा जाएगा। अब ये पहली बात तो कोई डायरेक्ट कोडिंग का एग्जांपल नहीं है कि ओ का मतलब तीन, आर का मतलब वन, ए मतलब हुआ नौ और एल मतलब हुआ छः, because यहाँ पर हमें रिटर्न वाले जो अल्फ़ाबेट हैं W R I double T E N, इनकी बात करनी है, जबकि इसके बारे में कोई हिंट दिया नहीं है। तो सबके जो न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट है वो लिख के देखना पड़ेगा। O R A L, O fifteen R eighteen A one L twelve, इनके सम ऑफ डिजिट कर देंगे, एक और पाँच छः, एक आठ नौ एक एक और दो तीन। ये सिक्स नाइन वन थ्री है जबकि अपने पास थ्री वन नाइन सिक्स है, तो जस्ट उल-, उल्टा ही तो है। सिक्स नाइन वन थ्री को अगर आप ऐसे लिख देंगे इधर सिक्स नाइन वन थ्री तो आ जाएगा अपने पास थ्री वन नाइन सिक्स। तो कुल मिला के लॉजिक ये बना कि जो भी अल्फ़ाबेट हैं उनका न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट लिख के सम ऑफ डिजिट लेके और उसके बाद रिवर्स कर दीजिए। तो ये है written. W twenty three R eighteen I nine T twenty E five N fourteen, दो और तीन पाँच, एक आठ नौ, ये नौ, ये दो, ये भी दो, ये पाँच, ये एक, ये एक और चार पाँच। इसको रिवर्स करेंगे तो यहाँ से हमें देखने को मिलेगा double five double two nine nine five, double five double two nine nine five. अब यहाँ पे एक नौ गलती से लिख गया है, यहाँ पे double five double two nine nine five. अगर इसमें ये एरर मान लें कि यहाँ पे एक नौ गलती से आ गया तो डी ऑप्शन को टिक किया जा सकता है। बाकी ये रहा आपके सामने इसका करेक्ट आंसर। दूसरा सवाल भी कोडिंग एंड डिकोडिंग का है। अगर लंदन को इस तरीके से लिखते हैं तो फ्रांस को कैसे लिखेंगे। यहाँ पे एक चीज़ की और मिस्टेक है, यहाँ पे बीस ना हो के चौबीस होगा। ऐसा क्यों किया ये आपको आगे पता लगेगा। ये जो हमारा वर्ड है London, L twelve O fifteen N fourteen D four O fifteen N fourteen, ऊपर चौबीस दिया है मतलब सीधे सीधे डबल, बारह का डबल चौबीस, ये तीस है, सीधे सीधे पंद्रह का डबल तीस, ये अट्ठाईस है, चौदह का डबल अट्ठाईस, ये आठ है यानी चार का डबल, ये तीस है, पंद्रह का डबल, और ये अट्ठाईस है जो कि चौदह का डबल होता है। तो कुछ नहीं करना, बस न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट को लिख के बस डबल। तो ये है जैसे फ्रांस, F six R eighteen A one N fourteen C three E five. छः का डबल बारह, अठारह का डबल छत्तीस, एक का डबल दो, चौदह का डबल अट्ठाईस, तीन का डबल छः और पाँच का डबल होगा दस। तो बारह, छत्तीस, दो, अट्ठाईस, छः और दस। Option C. Mahesh started walking towards the east. यहाँ से अगर उसने अपनी जर्नी चालू करी, ईस्ट जाने का मतलब ये हुआ। आफ्टर वॉकिंग सम डिस्टेंस, मान लीजिए इतना डिस्टेंस उसने चल लिया, अभी वो यहाँ पे खड़ा हुआ है, he turned towards his left, ऐसे गया, लेफ्ट मारा इसने, इधर आएगा, थोड़ा बहुत डिस्टेंस चलने के बाद में he again turn to the right, यहाँ से राइट मुड़ा, ऐसे गया, और थोड़ा डिस्टेंस चलने के बाद में फिर से लेफ्ट मारा ऐसे, और थोड़ा डिस्टेंस चलने के बाद इधर वो रुक गया। तो बताइए now in which direction Mahesh is from his initial position. Initial position मतलब जहाँ से उसने चलना चालू किया, ये फाइनल पोजीशन ये है, इसके बाद वो कहीं नहीं गया। अगर आप यहाँ से फाइनल पोजीशन की ओर देखेंगे तो कौन से डायरेक्शन में देख रहे हैं आप? नॉर्थ और ईस्ट के बीच में आती है, नॉर्थ ईस्ट बी, उत्तर पूर्व। Y is to the east of X, ये अगर x है इसके ईस्ट में इधर कहीं पे y होगा, which is to the north of Z। अब ये जो x है इसके बारे में आगे बात की जा रही है कि ये जो x है वो z के नॉर्थ में है, तो z को हमें यहाँ लेना पड़ेगा, तभी इसके ठीक नॉर्थ में हम x को रख सकते हैं। If P is to the south of Z, अब ये जो Z है उसके नीचे की तरफ मतलब साउथ में हमें P देखने को मिलेगा। Then in which direction P is respect to Y, Y पे खड़े होके अगर आप P की ओर देखेंगे तो कौन सी डायरेक्शन में देखेंगे आप? ये डायरेक्शन पड़ती है साउथ और वेस्ट के बीच में, साउथ वेस्ट सी, दक्षिण पश्चिम। Chanda is the wife of Bharat, Chanda जो है वो भरत की पत्नी है, तो ये चंदा है, ये पत्नी हो गई भरत की। Mohan is the son of Chanda, Mohan जो है वो चंदा का बेटा है, तो ये चंदा का बेटा कौन हो गया? Mohan. Ashish is the brother of Bharat, इस भरत का कोई भाई है जिसका नाम आशीष है। And he is also Dhruv's father, Ashish जो है वो ध्रुव का पिता है, तो ये ध्रुव आ गया कहीं। How is Mohan related to Dhruv, Mohan और ध्रुव के बारे में अगर हम बात करें तो मोहन के माता पिता ये दोनों हैं और ध्रुव के पिता ये हैं, तो दोनों अलग-अलग माता पिता की संतानें हैं और इनके माता पिता आपस में सगे संबंधी हैं, तो ऐसे रिश्ते को क्या कहा जाता है? चाचा या फिर दादा के लड़के, यानी cousin. B, if the signs of minus and divide by, मतलब जहाँ पे माइनस है वहाँ पे डिवाइड बाई का प्रयोग कीजिए और जहाँ पे डिवाइड बाई है उधर आप माइनस यूज़ कीजिए। And the number two and six are interchange, जहाँ पे दो है वहाँ पे छः आएगा और जहाँ पे छः है वहाँ पे दो आएगा। तो बताइए चारों ऑप्शन में से कौन सी इक्वेशन बैलेंस हो पाएगी। कन्वर्जन करते हैं, तीन को कुछ नहीं करना, ये दो है तो छः होगा, ऐसे ये दो है तो छः होगा, ये छः है तो दो होगा, ये माइनस है तो डिवाइड बाई होगा, ये डिवाइड बाई है तो माइनस होगा। छत्तीस बटे बारह यानी तीन, तीन में दो गया एक, जबकि इधर तो तीस है, ये गलत। बी की तरफ चलते हैं, ये बत्तीस, ये सोलह, बिकॉज दो है तो छः, ये छः, ये डिवाइड बाई है तो माइनस, ये डिवाइड बाई, ये सोलह बटे छः, ये तो कटेगा ही नहीं, फ्रैक्शन में आएगा, जबकि यहाँ पे इंटीजर है, गलत। तीसरे पे आते हैं, छत्तीस बारह, उसके बाद में दो, ये माइनस है तो डिवाइड बाई, ये डिवाइड बाई है तो माइनस, ये तीन होगा, तीन में दो गया एक, और वही दिया है। सी को टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। एक परिवार में एक पुरुष, उसकी पत्नी, उनके चार पुत्र और उनकी पत्नियां हैं। देखिए फिर, ये मैन है, ये इसकी वाइफ है, इन दोनों के चार बेटे हैं, S one, son number one, two, three और ये हो गए फोर। अब इनकी वाइफ हैं W one, W two, W three, W four, ठीक। Each son has three sons and one daughter. अब ये जो S one, S two, S three, S four हैं, इनकी भी जनरेशन आगे गई है। सभी की चार संतानें हैं, जहाँ पे एक डॉटर है और बाकी सब बेटे हैं। ऐसे इधर भी चार संतानें होंगी, जहाँ पे एक डॉटर है और बाकी सब बेटे हैं। यहाँ भी सेम बात होगी और यहाँ पे भी एक बेटी बाकी सब बेटे। तो बताइए, find the number of male members in the whole family. पुरुष कितने हैं इस पूरी फैमिली में? तो एक तो आदमी खुद पुरुष है, उसके चार बेटे हैं, जो चार बेटे हैं उनके तीन तीन बेटे, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह, चार सोलह और एक सत्रह। ऑप्शन डी, इतने ही पुरुष हैं। Raman is a class tenth student. Raman class tenth में है। इसकी रैंक शुरू से, मतलब क्लास में जो रैंक होती है वो ऊपर से मानी जाती है। सिक्सटीन्थ इन द क्लास मतलब ऊपर से उसकी रैंक सोलह है और नीचे से उनचास है। तो बताइए उस क्लास में स्टूडेंट कितने हैं। टोटल बराबर होता है L plus R minus one. Left का मतलब सोलह, राइट का मतलब उनचास। इसको टॉप प्लस बॉटम भी लिख सकते हैं। माइनस वन, पैंसठ में एक कम गए, एक हो कम हो गया तो चौंसठ बच गया। इतने ही स्टूडेंट हैं। A five people are playing card sitting in a circular arrangement facing the centre. एक सर्कल बनाया और उसमें पांच लोगों की बैठने की जगह बना ली। Mukund is to the left of Rajesh. ये अगर राजेश है और वो ऐसे अंदर देख रहा है तो उसकी लेफ्ट हैंड साइड ये होगी, एकदम बाएं उसकी कौन बैठा है तो Mukund. Vijay is on the right side of Anil and between Anil and Nagesh. Vijay ना सिर्फ अनिल के राइट में है बल्कि वो अनिल और नागेश के बीच में है। तो ये अगर मैंने अनिल बना दिया तो इसकी राइट हैंड साइड ये होगी और इधर हमें नागेश लेना पड़ेगा। अब जाके नागेश और अनिल के बीच में हम रख सकते हैं विजय को। Who is to the right of Nagesh? ये नागेश है, इधर देख रहा है तो इसकी राइट हैंड साइड ये होगी। यहाँ पे कौन है तो मुकुंद है, ए। इन इस सीरीज में बताइए कौन सा टर्म गलत है, चार छः नौ बारह सोलह ये सब में। तो चार लिख सकते हैं टू इंटू टू, छः होता है थ्री इंटू टू, पहले दो में दो का गुणा किया फिर तीन में दो का कर दिया, ये होता है थ्री इंटू थ्री। बारह होता है फोर इंटू थ्री। यहाँ पे लॉजिक इसलिए बना रहे हैं क्योंकि n times of n minus one पहले करेंगे और बाद में एन इंटू एन, ठीक। मतलब किसी नंबर में पहले उसके पिछले वाले का मल्टीप्लिकेशन और उसके बाद में दोनों नंबर का आपस में मल्टीप्लिकेशन। सोलह होता है चार इंटू चार। अब यहीं देख लीजिए, पहले चार में तीन का किया, आपकी बार चार में चार का ही कर रहे हैं। यहाँ पे कायदे से होना चाहिए पाँच गुणे चार, n times of n minus one, और यहाँ पे पाँच पचम पच्चीस, ये तो है ही, और इधर होना चाहिए छः गुणे में पाँच, लेकिन पाँच चौके इक्कीस थोड़ी ना होता है, ये तो बीस होता है, तो बस यही टर्म हमारा गलत है, ऑप्शन डी।
अब इसके बाद ये सीरीज़ कंप्लीट कीजिए आप। ज़ीरो को लिख सकते हैं one cube minus one, n cube minus n के फॉर्म में हर एक नंबर को लिखने का प्रयास है। छः होता है टू क्यूब माइनस टू, चौबीस होता है three cube minus three, n cube minus n, चौंसठ होता है फोर क्यूब माइनस फोर, एक सौ बीस होता है फाइव क्यूब एक सौ पच्चीस माइनस पाँच एक सौ बीस। तो इधर क्या होना चाहिए, सिक्स क्यूब माइनस सिक्स, दो सौ सोलह में से छः गया तो दो सौ दस बच गया, ऑप्शन ए। उसके बाद बात करते हैं बारह नंबर क्वेश्चन की। यहाँ पे बताइए मिसिंग नंबर क्या आएगा। तो सबसे पहले जब भी छोटे-छोटे नंबर हों तो हमेशा कॉलम वाइज या फिर रो वाइज जोड़ के देख लेना चाहिए। अगर आप इस तरीके से जोड़ेंगे दो सात नौ छः पंद्रह चार चार आठ एक नौ, ये डिफरेंस कुछ ज़्यादा ही आ गया, इस वजह से हम लोग नीचे नीचे जोड़ के देखते हैं। दो चार छः पाँच ग्यारह तीन चौदह, सात चार ग्यारह दो तेरह एक चौदह, तो कुल मिला के नीचे नीचे जोड़ने पर चौदह आना चाहिए। छः चार दस तीन तेरह, उसमें हम क्या जोड़ें कि चौदह आ जाए, तो एक जोड़ना पड़ेगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन लेटर एनालॉगी से है। जिस तरीके से ए सी ई का संबंध वी एक्स जेड के साथ है तो एफ एच जे का संबंध किसके साथ होगा? तो A one C three E five, V twenty two, X twenty four, Z twenty six, ये बात है। हम छब्बीस और एक सत्ताईस लिख सकते हैं। इसका मतलब अपोजिट लेटर का कंसेप्ट लग रहा है, जिसमें दो लेटर एक दूसरे के अपोजिट तब माने जाते हैं जब उनके न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट का सम सत्ताईस हो जाए। एक और छब्बीस सत्ताईस, तीन और चौबीस सत्ताईस, बाईस और पाँच सत्ताईस। एफ एच जे, तो जे होता है टेन, इसमें हम क्या जोड़ें कि सत्ताईस आ जाए, तो सत्रह जोड़ना पड़ेगा। सत्रह का मतलब है क्यू। एच, एच होता है एट, आठ में हम क्या जोड़ें कि सत्ताईस आ जाए, तो उन्नीस जोड़ना पड़ेगा, जिसका मतलब होता है एस। एफ, एफ होता है छः, इसमें हम क्या जोड़ें कि सत्ताईस आ जाए, तो इक्कीस जोड़ना पड़ेगा, जो कि होता है यू। तो क्यू एस यू यहाँ से करेक्ट हो गया, D. The product of two numbers is three thirty six. दो नंबर को आपस में गुणा करिएगा तो आएगा तीन सौ छत्तीस। अगर एक नंबर एक्स है दूसरा वाई है तो रिजल्ट आता है तीन सौ छत्तीस। ये हमारी इक्वेशन नंबर वन हो गई। If their sum is twenty eight more than their difference, सम का मतलब है x प्लस वाई। ये आपको कब मिलेगा? जब आप डिफरेंस में 28 जोड़ देंगे। डिफरेंस कैसे निकालें? X माइनस वाई से। अगर हम ये मान के चलें कि x बड़ा है y से हमेशा, तो 28 जोड़िएगा x माइनस वाई में तो क्या पा जाइएगा आप? सम, जो कि x प्लस वाई है। X से x कट गया, ये नेगेटिव का y इधर आया तो पॉजिटिव बना, टू वाई बराबर अट्ठाईस, y plus y two y, y बराबर चौदह। एक नंबर अगर चौदह है कंफर्म तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा? बी वाला, बिकॉज एक नंबर कंफर्म हम निकाल चुके हैं। बाकी y बराबर चौदह आप पहले में रख दीजिए, तो चौदह एक्स बराबर तीन सौ छत्तीस, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह चौके छप्पन, दूसरा आ गया चौबीस। When a number is divided by 91, कोई नंबर है अगर आप उसे इक्यानवे से डिवाइड करो तो 108 आता है, यानी वो नंबर पक्का इक्यानवे से सत्रह ज़्यादा है। अगर वो इक्यानवे ही रहा होता तो एक बार में इक्यानवे से कट जाता, लेकिन वो सत्रह ज़्यादा है तभी तो सत्रह रिमाइंडर बच रहा है ना, तो वो नंबर पक्का 108 होगा। इसी 108 को जब आप 13 से डिवाइड करेंगे तब रिमाइंडर कितना आएगा ये बता दीजिए। तो तेरह अट्ठे एक सौ चार, चार यहाँ से रिमाइंडर हो गया बी। इस इक्वेशन को सॉल्व करके x निकालिए। ये root over two fifty six divide by root over x का मतलब दो है। इस रूट ओवर को एक ही जगह पे रख सकते हैं क्योंकि सेम साइन इसके साथ है, सेम साइन इसके, तो दोनों के साथ वही साइन है। दोनों तरफ स्क्वायर करिए तो स्क्वायर रूट का साइन हटेगा और वहाँ पे टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा। चार ने इस दो सौ छप्पन को चौंसठ बार में काट दिया। C one two and half यानी पाँच बटे दो is added to a number. मान लीजिए वो नंबर x है, इसमें हमने पाँच बटे दो जोड़ दिया। The sum is multiplied by four and half, नौ बटे में दो, नौ बटे में दो से इसका गुणा कर दिया, and three is added to it, इस पूरे रिजल्ट में तीन जोड़ दिया, and the result is divided by one, one by five यानी छः बटे पाँच, छः बटे पाँच से डिवाइड कर दिया तो मल्टीप्लाई किससे किया? उल्टे से, पाँच बटे छः से। इस पूरी चीज़ को पाँच बटे छः से मल्टीप्लाई कर लिया और ऐसे में रिजल्ट आपको देखने को मिला पच्चीस। तो बताइए x क्या है। सबसे पहले इन दो स्ट्रेट लाइन के बीच में जो टर्म है उसको सॉल्व करेंगे। नाइन बाई टू, ये दो ऊपर जाएगा तो two x plus five by two plus में तीन, नौ दूनी अठारह एक्स प्लस नौ पंजे पैंतालीस बटे में दो दूनी चार प्लस तीन, यानी कि चार तिहाई बारह प्लस होगा तो अठारह एक्स प्लस पैंतालीस बारह सत्तावन बटे चार। इस पूरी चीज़ की वैल्यू ये है। इंटू में पाँच बटे छः बराबर पच्चीस, फाइव फाइव ज़ा चार छिंग चौबीस पंजे एक सौ बीस। अठारह एक्स बराबर एक सौ बीस माइनस सत्तावन यानी तिरसठ, नाइन टू ज़ा नाइन सेवन ज़ा, एक्स बराबर आ गया साढ़े सात, सॉरी सात बटे दो यानी साढ़े तीन। सी। इस इक्वेशन को सॉल्व करिए और यहाँ पे बताइए क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा। चार बटे पाँच लेना है सोलह सौ पाँच का, तीस परसेंट यानी तीन बटे दस चाहिए पाँच हज़ार अस्सी का, और पैंसठ सौ नवासी में से हम क्या घटा दें, तो मान लीजिए एक्स घटाया, एक्स आपको चाहिए, जीरो से जीरो घटा, फाइव थ्री ज़ा फाइव टू ज़ा फाइव वन ज़ा, तीन सौ इक्कीस गुणे चार यानी बारह सौ चौरासी, पाँच सौ आठ गुणे में तीन पंद्रह सौ चौबीस, six five eight nine minus x, पंद्रह सौ चौबीस में बारह सौ चौरासी जोड़ दीजिए, आठ अट्ठाईस सौ आठ आया ये, इस अट्ठाईस सौ आठ को निकाल दीजिए पैंसठ सौ नवासी में, जीरो आठ सात तीन सैंतीस सौ अस्सी, सॉरी ये आठ था तो सैंतीस सौ इक्यासी होगा, option B. In a music class twelve student can play flute. एक म्यूजिक क्लास में बारह ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि फ्लूट बजा सकते हैं यानी कि बांसुरी, और मैं बारह इसको बाहर लिखूंगा क्योंकि इन बारह में से कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो दूसरे इंस्ट्रूमेंट भी बजाना जाने। ग्यारह ऐसे हैं जो कि गिटार बजा सकते हैं। ऐसे ही ग्यारह में भी कुछ ऐसे भी शामिल हो सकते हैं जो दूसरे वाद्य यंत्र जानते हों, इसीलिए ग्यारह बाहर, ये ग्यारह वाले गिटार के हैं। और दस ऐसे हैं जो सितार बजा सकते हैं, ये दस ऐसे हैं जो सितार बजा सकते हैं। Six student can play flute as well as guitar. Flute और गिटार के बीच में ये जो रीजन कॉमन है ना, इस पूरे रीजन की वैल्यू छः है। इस छः में से तीन ऐसे हैं जो कि वायलिन बजाना भी जानते हैं। तो देखिए छः कौन लोग थे जो फ्लूट गिटार दोनों जानते थे? उनमें से तीन वायलिन भी जानते थे। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तीन हैं ये फ्लूट और गिटार तो जानते ही थे, साथ में वायलिन भी जानते थे, तो मतलब तीनों वाद्य यंत्र जानते थे ना। तो तीनों वाद्य यंत्र जानने वाले जो तीन लोग हैं उनको हमें ऐसी जगह पे लिखना पड़ेगा जो इन तीनों फिगर में कॉमन हो, और वो ये है। यहाँ पे आ गया तीन, इस पूरे रीजन की वैल्यू छः थी, तीन यहाँ आ गई तो बाकी की तीन इधर आएगी। आई थिंक ये सभी को समझ में आ गया होगा। Three student can play only guitar, सिर्फ गिटार यानी ये जो रीजन है इसमें कितने आ गए? तीन। इस गिटार की वैल्यू पूरे सर्कल की ग्यारह थी, जिसमें तीन तीन नौ कवर हो चुकी है, तो बाकी की दो इधर आएगी। आगे देखते हैं, four student can play only flute, sorry four student can play only violin. सिर्फ वायलिन यानी सिर्फ सितार वाले इधर आएँगे जो कि चार हैं। इस पूरे सर्कल की वैल्यू दस थी, जिसमें चार तीन सात दो नौ कवर हो चुकी, तो बाकी एक इधर आएगी। फ्लूट में इस पूरे की वैल्यू बारह थी, जिसमें तीन तीन छः एक सात कवर हो चुकी, तो बाकी की पाँच इधर आएगी। सब कुछ हमने कवर कर लिया। अब देखते हैं आपसे पूछ क्या रहे हैं। How many student can play only flute? Only flute यानी ये पूरा रीजन, इसमें पाँच B. Two numbers are in the ratio this, दो नंबर इस अनुपात में बटे हुए हैं। If their sum is 125 find the numbers. तो ऑप्शन से चलते हैं फिर। ऑप्शन में जिन दो नंबर को मिला के 125 मिल रहा है वही हमारा आंसर है, बाकी सारे गलत हैं। सत्तर पाँच पिछहत्तर और पचास एक सौ पच्चीस, बस इसी को टिक करिए और आगे बढ़िए, इतनी देर का था। बाकी छत्तीस चौबीस साठ होता है, एक सौ पच्चीस तो नहीं, तीस बीस पचास होता है, एक सौ पच्चीस होने का सवाल नहीं, अठहत्तर बत्तीस एक सौ दस होता है, इस वजह से ये भी गलत। The ratio of ages of Vicky and Sumi is two is to three. जो रेशियो है विक्की और सुमी की एज का वो दो बटे तीन है, इस वजह से मान लिया कि विक्की टू एक्स साल का है और सुमी है थ्री एक्स साल का। आफ्टर ट्वेल्व ईयर्स, बारह साल बाद क्या होगा, दोनों की एज बारह बारह साल से बढ़ेगी, और उस समय ये होगा कि विक्की और सुमी के बीच का रेशियो ये हो जाएगा उनकी एज के बीच में, मतलब तो टू एक्स प्लस ट्वेल्व बटे में थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व, ये हमारे हिसाब से रेशियो है जो कि ग्यारह बटे पंद्रह के बराबर है। सॉल्व जल्दी करने के लिए आधी चीज़ें मन में, पंद्रह दूनी तीस एक्स, ग्यारह तिहाई तैंतीस एक्स, तैंतीस एक्स माइनस तीस एक्स तीन एक्स।
पंद्रह गुणे बारह एक सौ अस्सी और बारह गुणे ग्यारह एक सौ बत्तीस, एक सौ अस्सी में से एक सौ बत्तीस निकाल दीजिए, अड़तालीस, एक्स बराबर सोलह। What is Sumi's present age? Three x है, सोलह गुना कर लीजिए बिकॉज एक्स की वैल्यू सोलह है, सोलह तिहाई अड़तालीस, ऑप्शन डी। अब इसमें देखिए ऑड वन आउट बताइए, चारों ऑप्शन में तीन चीज़ें एक जैसी हैं जबकि चौथी अलग है, और जो अलग है वही आपका आंसर हो जाएगा। I D B I, H S B C और यूको, ये तीनों बैंक हैं, जबकि सेबी बैंक नहीं है, वो एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सिक्योरिटी एक्सचेंज से संबंधित चीज़ों से डील करती है। तो तीन बैंक हैं जबकि ऑप्शन बी में सेबी बैंक नहीं है, इस वजह से ये गलत। B. If the average of these numbers is sixty nine, sorry sixty, तो एक्स बता दीजिए क्या होगा। इन सबको जोड़ के एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात से डिवाइड करना होगा, इनफैक्ट आठ से, बिकॉज सीरीज़ हमारी ये है। तो तीन चार सात पाँच बारह छः अठारह सात पच्चीस आठ तैंतीस छः उनतालीस, यानी तीन सौ नब्बे। नौ आठ सत्रह एक अठारह छः अठारह तीन इक्कीस पाँच छब्बीस तीन उनतीस उनतीस नौ अड़तीस, बटे में एक्स भी तो जुड़ेगा इसमें, बटे में करेंगे तीन तीन छः दो आठ, ये बराबर हो जाएगा साठ के। तीन सौ नब्बे प्लस अड़तीस यानी कि चार सौ अट्ठाईस प्लस एक्स बराबर चार सौ अस्सी, एक्स बराबर होगा four eighty minus four twenty eight यानी बावन। A out of five numbers, पाँच नंबर हैं A B C D E, average of first three मतलब ए बी सी बारह, एवरेज मतलब A plus B plus C बटे में तीन, बिकॉज टोटल को अगर जितने भी नंबर ऑफ टर्म्स हैं उससे डिवाइड कर दें तो एवरेज मिल जाता है। A plus B plus C बारह तिहाई छत्तीस, equation one. And the average of last three C D E, C D E इसका एवरेज अठारह है तो सम कितना होगा, तीन गुना, बिकॉज ये तीन ऊपर जाना ही है, मल्टीप्लाई होना ही है, अपने को पता है। चौवन। If the average of all five numbers, इन सबको जोड़ के पाँच से डिवाइड करने के बाद पंद्रह है तो पहले रहा होगा पंद्रह पंजे पिछहत्तर।
अगर हम a plus B plus C की वैल्यू इतने की 36 रख दें तो d प्लस ई कितना होगा? 75 माइनस छत्तीस, पिछहत्तर में 30 गया तो 45, छः और गया तो उनतालीस। इस उनतालीस को अगर मैं यहाँ रख दूँ d प्लस ई की जगह पे, c प्लस उनतालीस बराबर चौवन, तो c आ जाता है चौवन माइनस उनतालीस यानी पंद्रह। What is the third number? कौन सा पूछा है? C, जो कि हमारे पास पहले से है पंद्रह। Option C. The salary of an officer was increased by twenty percent. अगर सौ थी तो बीस परसेंट यानी बीस बढ़ के हो जाएगी एक सौ बीस। By what percent would it have to be reduced to bring it equal to his previous salary? इस 120 में कितना परसेंट कम कर दें कि 100 आ जाए? तो 120 से 100 पहुंचने के लिए कि क्या करना होगा? 20 कम ही तो करना होगा। कितने पे, कहाँ पे खड़े हो आप? 120 पे, उसी से डिवाइड कर दो। एक बटा छः, इसका मतलब होता है sixteen two by three percent A. जब लोग नए घर खरीदते हैं तो साथ में वे घरेलू उत्पाद के कुछ प्रोडक्ट भी खरीदते हैं, जैसे टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन। आजकल जो लोग नया घर लेते हैं, शायद पहले भी ऐसा होता हो कि नया सामान भी साथ में ही चला आता है। पुराने सामान को वो लोग बेच के नया ले लेते हैं, बिकॉज घर नया तो सामान भी नया होना चाहिए, ऐसा ट्रेंड चला हुआ था और शायद अभी भी है। आगे है, नए फ्लैटों की बिक्री होम लोन की ब्याज की दरों पर डिपेंड करती है। होम लोन पे मिलने वाला जो ब्याज है, अगर वो कम रहा तो ज़्यादा होम लोन मिलेगा, और ज़्यादा होम लोन मिलेगा तो ज़्यादा घर खरीदे जाएंगे। तो कुल मिला के ये है कि अगर जो बैंक है जो लोन दे रहा है उसमें उसने अगर ब्याज में कटौती कर दी इंटरेस्ट रेट में, और कम इंटरेस्ट रेट में पैसे देने लगा बैंक, तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्लैट खरीदे जाएंगे। क्योंकि होम लोन का मतलब यही है कि आपको घर खरीदना है तभी, सिर्फ और सिर्फ तभी आपको लोन मिलेगा, अदरवाइज़ नहीं। तो अगर पैसा मिलेगा तो घर खरीदना ही पड़ेगा, बिकॉज होम लोन है। आशा है कि बैंक ब्याज दरों में अगले वर्ष कम से कम वन परसेंट की कटौती करेंगे। अगर कटौती करेंगे, जो कि एक बड़ी कमी भी है, ये भी बोला है, तो ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोन लेंगे, और अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोन लेने लगे तो घर ज़्यादा से ज़्यादा खरीदे जाएंगे। तो बस यही तो निष्कर्ष है कि ज़्यादा घर खरीदे जाएंगे, और अगर घर ज़्यादा खरीदे जाएंगे तो ये सब सामान भी अपने आप बिकने लगेंगे, बिकॉज अगर लोग नया घर खरीदते हैं तो ये सब सामान भी साथ में खरीदते ही हैं।
ये वाली चीज़ कहाँ पे दिख रही है? घरेलू उत्पाद कंपनियों को अपनी बिक्री में बढ़ावा देने के लिए ग्राहकों को भारी छूट देनी पड़ेगी। ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो छूट नहीं भी देंगे तो नया घर ग्राहकों ने खरीदा है तो वो इस बात को सोचेंगे ही नहीं कि ये सब सामान जो है टीवी, फ्रिज, ये ज़्यादा रेट के मिल रहे हैं, हमें कम कराना चाहिए। ऐसा नहीं होगा। सरकार भारत में घरेलू उपयोग की वस्तुओं के अधिक से अधिक ब्रांडों को आकर्षित करने के लिए, तो एकदम आउट ऑफ टॉपिक बात जा रही है। ऊपर इंटरेस्ट रेट कम होना, पैसा ज़्यादा मिलना, घर खरीदना और ड्यूरेबल प्रोडक्ट खरीदना, इनके बारे में बात हुई थी। सरकार क्या करेगी क्या नहीं, इस बारे में बात नहीं हुई थी, ये भी गलत। रियल एस्टेट क्षेत्र और घरेलू उत्पाद निर्माता कंपनियां, रियल एस्टेट क्षेत्र मतलब जो लोग फ्लैट वगैरह और जो घर है वो बेचते हैं, तो इन लोग को तो फ़ायदा होगा ही क्योंकि ज़्यादा घर खरीदे जा रहे हैं। और घरेलू उत्पाद निर्माता कंपनियां जैसे फिलिप्स, वीडियोकॉन जो कि टीवी, फ्रिज ये सब बेचती हैं, इनमें बहुत हाई सेल हो जाएगी, बहुत ज़्यादा इनके सामान बिकने लगेंगे और ये देखेंगे बैठ के, दोनों ही बिक्री में उच्च वृद्धि का गवाह बनेंगे। बस यही तो चाहिए था, सी। चौथा क्यों गलत होगा? क्योंकि शॉपिंग मॉल में बिक्री की तुलना में ई कॉमर्स बिल्कुल आउट ऑफ टॉपिक बात है, ये गलत।